दोस्तों, ऐसा नोटिस अगर भेजेगा कोई भी कंपनी तो आम इंसान जो है वो डरेगा ही। दोस्तों, आप लोग ना डरो, इसीलिए मैं ये सब वीडियोस आप लोगों के लिए लाता हूँ ताकि डरने से, डराने से पहले वो लोग जो डरा डरा रहे हैं, आप लोग डर रहे हो, उससे पहले ही मैं आप लोगों को जो है अवेयर कर दे रहा हूँ कि भाई इस तरीके का जो है आप लोगों के साथ भी हो सकता है। इसलिए मैं वीडियोस बनाता हूँ आप लोगों के लिए। तो आप लोगों को एक ही काम करना है, वो करना है कि आप पूरा वीडियो आप लोगों को ध्यान से देखना है, जो भी वीडियोस मैं पोस्ट कर रहा हूँ वो देखिएगा, पूरा देखिएगा एंड तक। और अगर आप लोग नए हो, जो लोग सब्सक्राइब अभी तक किए नहीं हो, सब्सक्राइब बटन अभी तक प्रेस नहीं किए हो, नए लोग जो देख रहे हो, उनसे मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि सब्सक्राइब बटन को प्रेस जरूर करिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करिएगा, ताकि ऐसे जो भी लोन रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन जब भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ, नोटिफिकेशन में इंस्टेंटली आप लोगों को मिल जाएगा। तो दोस्तों, अभी के टाइम में आप सबको पता है लोन डिफॉल्ट करने के बाद आप सबको किस तरीके से जो है लोन का रिकवर करने के लिए आप लोगों को नोटिस भेजते हैं, नोटिस भेजते हैं, कॉल्स करते हैं, एसएमएस करते हैं, बहुत सारा तरह की जो है वो लोग टेक्निक्स जो है अपनाते हैं, अपना तरीका अपनाते हैं। आप लोगों को हर एक वीडियो में पता चल गया होगा कि किस तरीके का चीज़ें करते हैं। अब एक और नोटिस आया है मेरे पास, एक सब्सक्राइबर ने मुझे फॉरवर्ड किया। तो इस तरीके का नोटिस अगर देखेगा कोई भी इंसान तो डरेगा ही। तो वो क्या है नोटिस, किस लिए आया है, कहाँ से आया है, सारा कुछ आप लोगों को दिखा देता हूँ ताकि आप लोगों के पास इस तरीके का नोटिस आता है तो आप लोग डरोगे नहीं। तो दोस्तों चलिए मैं आप लोगों को नोटिस पढ़ के सुना देता हूँ और किस तरीके का ये लोग डराने का कोशिश कर रहे हैं ताकि आप लोग डरो और रिपेमेंट करो। हालांकि रिपेमेंट करना सभी को है, क्योंकि लोन लिए हो आप लोगों ने एनबीएफसी से, एनबीएफसी से लोन लेना जो है आप लोगों का सिबिल में मैटर करता है, सिबिल में इफेक्ट करेगा अगर आप लोग रिपेमेंट नहीं करोगे टाइमली। लेकिन कोई भी सिचुएशन की वजह से जो है बहुत सारे लोग जो है रिपेमेंट नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से सिबिल में इफेक्ट कर जाते हैं, सिबिल डाउन हो जाता है, इन फ्यूचर आपको लोन नहीं मिलेगा। इससे ज़्यादा कोई दिक्कत यहाँ पे होने वाला नहीं है, ये मैं हर एक वीडियो में बताता हूँ, ठीक है। लोन मिलने के लिए आप लोगों को सिबिल जो है वो सही रखना पड़ेगा। अभी आप लोगों के पास पैसा नहीं है, आप लोग रिपेमेंट नहीं कर पा रहे हो, लेकिन इन फ्यूचर आपके पास पैसा आ गया, मानो कि तीन महीने, छः महीने, एक साल बाद अगर आपके पास पैसा आ गया तो आप लोग रिपेमेंट कर दीजिए, उसके बाद आपका सिबिल सही कर लीजिए, ठीक है। अभी आपके पास पैसा नहीं है, अभी आपको बोला जा रहा है कि अभी तुरंत विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आपको पेमेंट करना है। भाई कोई इसको सुनने की जरूरत नहीं है, आप लोग अपना खुद का बात सुनो। आप, आपके पास जब पैसा होगा तभी आप लोग सुनो, तभी आप लोग उसका पेमेंट करो। तो यहाँ पे बहुत सारे लोगों के घर पे एजेंट्स भी आ रहे हैं, उससे थ्रू भी जो है मुझे कमेंट्स भी कर रहे हैं कि एजेंट आया था, कौन से कंपनी से आया था, सबसे ज़्यादा जो है अभी के टाइम में आ रहा है किस एप्लीकेशन का। अब यहाँ पे जो है बोला जा रहा है कि एजेंट घर पे आ जा रहा है, अब मैं क्या करूँ। डरने की क्या ज़रूरत है भाई, एजेंट है कोई मतलब शेर थोड़ी ना है, वो आएगा आपके घर पे आ रहा है, वो हम जैसा नॉर्मल इंसान ही है, ठीक है। वो एक एजेंसी के थ्रू आता है, उन लोगों का काम होता है आप लोगों से जो है जो भी पैसा फंसा हुआ है उनके कंपनी से वो पैसा रिकवर करना, ठीक है। तो उनके पास भी कुछ जो है लिमिटेशंस है, गाइडलाइंस है उनका आरबीआई के थ्रू, वो अपना जो है हद पार नहीं कर सकता है।
कोई भी ग्राहक के साथ वो लोग अपना जो है जो भी बर्ताव वो लोग करते हैं, आप लोगों को डराते हैं, धमकाते हैं, चिल्लाते हैं, वो सब कर नहीं सकता, ठीक है। तो डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है आप लोगों को। वो आए, आप बात करिए, धीरे से बात करिए या फिर अपने तरीके से बात करिए, चिल्ला मत, चिल्लाइए मत उनसे, नॉर्मली बात करिए, वीडियो करके बात करिए, एक वीडियो बनाइए, उसके बाद बात करिए कि हाँ भाई अब बोलो अब क्या करना है आपको, मेरे पास अभी तो पैसा नहीं है, अब जी मेरे पास जब पैसा आएगा मैं पेमेंट कर दूंगा ऑनलाइन के थ्रू, आपको यहाँ पे घर पे आने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब घर पे आओगे आपका खर्चा होगा, आपका मर्जी है आप आओ या फिर ना आओ, एक फूटी कौड़ी मैं आप लोगों को देने वाला नहीं हूँ, जब मेरे पास पैसा होगा मैं दे, दे दूंगा, ठीक है। आप, आप उसके बाद आपको अगर कोर्ट में जाना है या फिर पुलिस को साथ में लेके आना है, आप लेके आओ, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं है। मैंने तो कोई क्राइम किया नहीं, लोन लिया था डिफॉल्ट कर गया, चलो कोई बात नहीं, लोन डिफॉल्ट करना क्राइम नहीं है, ये आपको सीधी तरीके से उन लोगों को बताना है, भाई मैंने क्राइम नहीं किया, तुम अगर मेरे को डराएगा धमकाएगा बोलेगा कि भाई मैं पुलिस लेके आऊँगा, भाई पुलिस कब आता है, जब सिचुएशन में क्राइम सीन चलता है, तो डिफॉल्ट करना क्राइम नहीं है तो वहाँ पे पुलिस इन्वॉल्वमेंट कैसे करेगा, सीधी तरीके से ये बात करना है। अब बोलेगा कि भाई तुम मेरे को मत समझाओ, ये करो, आपको क्या करना है, इस तरीके का चीज़ें जो भी आप लोगों को साथ बात करेगा वो लोग आप वीडियो में रिकॉर्डिंग करिए। अब उससे ज़्यादा कर रहा है तो वो वीडियो आपका जो है प्रूफ हो जाएगा। अब नियरेस्ट बाय पुलिस स्टेशन में जाके उसको उसके खिलाफ कंप्लेंट कर दीजिए, ठीक है। आपके साथ जो है बदतमीजी किया, पुलिस आपके साथ देगा ना कि लोन एजेंट के साथ देगा, ठीक है। वो थर्ड पार्टी एजेंसी से होता है, आपका पैसा रिकवर करेगा तो उनका जो है सैलरी आएगा। तो ये सब चीज़ें आप लोगों को समझना है। तो चलिए मैं वो जो नोटिस है वो मैं थोड़ा सा पढ़ के सुना देता हूँ, किस तरीके का नोटिस आपके पास भी आ सकता है, ठीक है, जिसे आप लोग देखने के बाद डरोगे तो डैम श्योर जो है डरना है आप लोगों को, जो कि हालांकि सभी लोग डरते ही हैं। तो वो नोटिस आएगा के एस लीगल के तरफ से, ठीक है। के एस लीगल जो है smartcoin की तरफ से भेजता है और बहुत सारे ऐसे लोन एप्लीकेशंस अभी के एस लीगल के थ्रू भी भेज रहे हैं, ठीक है। अब के एस लीगल का ओनर जो है वो है सोनम चंदवानी, आपको बताया गया था कि बॉम्बे HIGH COURT का जो है वकील है। तो यहाँ पे बताया जा रहा है conciliation order pass in matter of between kreditbee। देखिए मैंने बताया था जो एप्लीकेशन था वो के एस लीगल कहाँ से भेजा गया था, पहले के एस लीगल भेजता था पहले सात आठ जो है नोटिस भेजता था smartcoin से, अब जो है kreditbee की तरफ से भी आ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कॉन्सिलेशन डेट जो है यहाँ पे दिया गया है नाइन्थ अप्रैल। अब यहाँ पे लिखा गया है क्या, respondent due to not appear before the conciliator office as per the record on WhatsApp email the settlement offer is delivered and seen. आपको पहले भी ये लोग मतलब इस तरीके का नोटिस भेजा था, आपने कोई रिस्पॉन्ड नहीं किया, तो ये जो है नया जो है नेक्स्ट तरीके का आप लोगों को नोटिस भेजा है कि आपने जो है रिस्पॉन्ड नहीं किया है, अभी जो है लीगल कार्रवाई मैं करने वाला हूं। तो यहाँ पे बोला है the conciliation failed and did not materialise between the parties. मतलब जो concillation क्या होता है, कोर्ट के बाहर जो है सेटलमेंट करने का जो भी प्रोसेस होता है वो concillation होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों ने मतलब वहाँ पे प्रेजेंट नहीं किया क्योंकि मैंने आपको बताया था कि कोई दिक्कत नहीं है, इसमें जाने की जरूरत नहीं, जब आपके पास पैसा होगा आप पेमेंट कर दीजिएगा, ये सब झंझट में जाने की जरूरत नहीं है, वो लोग करता कुछ नहीं है, ठीक है। तो ये लोग क्या कर रहे हैं, फिर से डराने के लिए आपको बोला जा रहा है भाई तूने तो मेरे को, मैंने आपको भेजा था नोटिस, आपने मेरा जो है नोटिस का जवाब नहीं दिया, अब मैं आपके अगेंस्ट जो है कार्रवाई करने वाला हूं।
जो भी इंसान देखेगा डरेगा, बोलेगा कि भाई आपने तो बोला था कि कुछ होगा नहीं है, तो मेरे को फिर से नोटिस भेज दिया। अरे भाई नोटिस हर दिन भेजेगा आपके घर पे, आपको डरना क्यों है? ये नोटिस जो है, नोटिस है सिर्फ एक कागज में लिखा हुआ लीगल नोटिस ही है, लेकिन आपको डरना नहीं है क्योंकि आपको अकेले ये नहीं जा रहा है, लाखों लोगों के पास जा रहा है। लाखों लोगों को क्या कोर्ट में घसीटेगा? इतना जगह नहीं है कोर्ट में, इतना समय नहीं है कि भाई लाखों लोगों का जो है पेंडिंग केस वहाँ पे चलेगा, एक एक करके देखेगा, भाई सालों सालों निकल जाएगा, इन लोगों का कंपनी जो बंद हो जाएगा तब तक, ठीक है। तो आपको यही चीज़ देखना है, यही चीज़ समझना है। जब आपके पास पैसा होगा आप रिपेमेंट कर दीजिएगा, बस, इससे ज़्यादा कोई यहाँ पे कुछ करेगा नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए रिफ्यूज्ड वगैरह कुछ लिखा है यहाँ पे, तो मल्टीपल रिस्पॉन्डेंट सेम तरीके लिखा है। क्या पढ़ के सुनाओ आप लोग, आप मैं ये दे दूंगा, आप खुद से पढ़ लीजिएगा इसको, क्या पढ़ के सुनाओ। मतलब ये हर एक वीडियो में बताता हूँ कि ये जो भी नोटिस आता है सिर्फ एक ही मोटिव होता है इन लोगों का, सिर्फ भाई डराओ इसको, जितना डराना चाहे डराओ इसको और पैसा वापस लो। डरा के पैसा ले लो भाई, उससे काम हो जाएगा, कोर्ट तक जाने की ज़रूरत ही नहीं है। क्योंकि ये लोग कोर्ट जब पाता है, इन लोगों को पता है भाई, ये जो एडवोकेट्स इन लोग हायर किए हुए हैं, ये लोग तो उन लोगों को बोलेगा भाई कोर्ट में जाओगे भाई, कोर्ट में अगर फंस गया तो सालों सालों निकल जाएगा ये सब सॉल्यूशन मिलने का। तो भाई लीगल कार्रवाई करने का जो है धमकी दो। आम जनता है, किसी को ये मालूम नहीं है भाई क्या कानून चलता है, क्या जो है नियम है, किसी को मालूम नहीं है। जो है हर किसी जो है इस तरीके का चीज़ें देखेगा तो डरेगा, तो डरा के जो है पैसा लेने के लिए ये सब करते हैं। हालांकि आप लोग अगर टाइमली पेमेंट कर दोगे तो ये सब चीज़ें का सामना करना नहीं पड़ेगा, लेकिन बहुत सारे लोग जो है पेमेंट नहीं कर पाते ड्यू टू समथिंग, जो क्या बोलते हैं कि हेल्थ इशू हो जाते हैं, फाइनेंशियल इशूज हो जाते हैं, बहुत सारे प्रॉब्लम्स हो जाते हैं, इसकी वजह से जो है आप लोग पेमेंट नहीं कर पाते हो। उन्हीं लोगों के लिए वीडियोस बनाता हूँ ना कि आप लोग भाई लोन लो और वापस ना दो जानबूझ के, ये मैं आप लोगों को सपोर्ट नहीं करूंगा, ठीक है। आप लोन लिए हो, पेमेंट नहीं कर पा रहे हो due to some reason, health issue हो गया है आप लोगों का, कोई भी फाइनेंशियल इशूज हो गया है, जॉब नहीं है, ठीक है, इनकम सोर्स नहीं है, तो आप पेमेंट कहाँ से लाओगे? तो उन्हीं लोगों के लिए मैं वीडियोस बनाता हूँ ताकि वो लोग गलत फैसला ना ले, गलत स्टेप्स ना ले, ठीक है, डिप्रेशन में ना जाए। तो इसीलिए ये वीडियोस सब बनाता हूँ ताकि आप लोग जो है सही तरीके से सही इन्फॉर्मेशन आप लोगों को मिले और सही काम आप लोग करो, ठीक है। ये सब नोटिस आप लोग देखोगे, आप लोग डर जाओगे। तो दोस्तों I hope कि इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को सही इन्फॉर्मेशन मिला होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा दोस्तों, सब्सक्राइब बटन को प्रेस करना ना भूले। तब तक के लिए चलते हैं, टाटा बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।